हेलो, ये center of mass का, center of mass नहीं, center of mass का DPP 1 है ना, center of mass का DPP 1 है। इसका सॉल्यूशन हम देने जा रहे हैं अभी। तो एक बार फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ नज़र डालें तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है सर, क्या पूछा गया है, तो एक बार आप पढ़ो क्वेश्चन को, आपको पता चलेगा फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, है ना। तो एक बार फर्स्ट क्वेश्चन को पढ़ो, उसमें बोल रहा है कि तीन स्फीयर ऐसे रखा हुआ है, ये एक, ये रहा दो और एक ये रहा तीन, ठीक है। तो ये सब यहाँ पे ऐसे करके तीनों रखा हुआ है, ये सब मतलब एक दूसरे से क्या है, मतलब सटा हुआ है, एक दूसरे के समीप रखा हुआ है। यहाँ पे है पी पॉइंट, ये है क्यू और ये है आर। हमको बोल रहा है कि पी के रिस्पेक्ट में सबका क्या दिखा बताना है, center of mass बताना है, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं कि sir X center of mass is equals to M one X one plus M two X two plus M three X three upon M one plus M two plus M three, M one plus M two plus M three, M one plus M two plus M three, इस तरह से। अब देखो सबका मास दे रखा है एक के जी का, तो बाद में पुट कर देंगे वैल्यू। अभी तत्काल में हम बोल रहे हैं कि ये एक्स वन कितना है सर, यहीं पे गुजर रहा है, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, यहीं तक जीरो। तो M one into zero plus M one के एम टू की जगह पर वन के जी, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है मास वन के जी है। और ये पी से लेकर के क्यू तक का डिस्टेंस कितना है, पी क्यू है, ठीक, प्लस कितना हो जाएगा, अब पी से लेकर के आर तक का डिस्टेंस लेना पड़ेगा ना, क्योंकि हम हमेशा कहाँ से लेते हैं, ओरिजिन से डिस्टेंस लेते हैं। तो यहाँ हो जाएगा वन के जी इंटू पी से लेकर के आर तक का डिस्टेंस, ठीक। और ये रहा डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, अ, M one plus M two plus M three, यानी कि ये हो जाएगा थ्री के जी, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब ये हो गया जीरो, जीरो से मल्टीप्लाई करने पर, और ये आ जाएगा वन से मल्टीप्लाई करो तो P Q plus P R, तो कितना हो जाएगा P Q plus P R बट्टा थ्री। कौन सा ऑप्शन है, हम्म, P Q plus P R बट्टा three, option number three, B हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में बोल रहा है कि the mass of system of particle do not depend upon, अच्छा the center of mass, center of mass किस पे डिपेंड नहीं करता है। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप देखो तो इसमें एक ऑप्शन में फोर्स दे रखा है, कौन से ऑप्शन में फोर्स दे रखा है? ऑप्शन नंबर सेकंड में। तो फोर्स से center of mass को कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हम center of mass चाहे जिसके भी रिस्पेक्ट में निकालें, center of mass को किससे मतलब होता है, मास कितना है और कितने दूरी पर रखा हुआ है। तो एम और आर से मतलब होता है ना कि मास कितना है और कितने दूरी पे रखा हुआ है, center of mass को इससे मतलब होता है, फोर्स से कोई मतलब नहीं होता है। तो इसका भी कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या बोल रहा है, the centre of mass of system two particle divide, divides the distance between them. बोल रहा है कि the particle of mass of system of, the centre of mass of system, centre of mass of system of particle divide distance between them. अच्छा हाँ, तो इसके लिए हम बोले थे कि आपको सारा चीज़ प्रूफ करके क्लास में बताए थे और बताए थे कि जो आर है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके होता है, मास के। आर का मतलब डिस्टेंस, इसका मतलब जितना भारी मास होगा उसके उतना ही पास होगा, मास जितना ज़्यादा, ये वाला बात करके बताए थे। तो इन्वर्स रेशियो ऑफ मास हो जाएगा, ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? तो हाँ, option number C, inverse ratio of masses of particle, तीन का आंसर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम चले तो अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर चार, the center of mass के बारे में। तो lies always outside the body, कोई ज़रूरी नहीं है। May be lies within the, हाँ ये बात हम बताए थे कि आउटसाइड भी बॉडी हो सकता है और इनसाइड भी बॉडी हो सकता है। तो क्वेश्चन नंबर चार का आंसर भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। सब क्लास का ये पॉइंट है। क्वेश्चन नंबर पाँच को एक बार नज़र डालिए तो पाँच से पता चलेगा। और three identical metal bowl each of radius are placed the touching each other, मतलब कि तीनों को ऐसे अरेंज किया गया है मेटल बाउल को कि तीनों एक दूसरे से क्या हो रहा है, टच कर रहा है, ठीक है, ऐसे करके टच कर रहा है तीनों, और तीनों को, तीनों के सेंटर यहाँ हो जाएगा। तो तीनों के सेंटर को एक बार जोड़ो, ये हो जाएगा तीनों का सेंटर, ठीक है। अगर ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा हमारे पास सर, टू are हो जाएगा, ये डिस्टेंस टू are हो जाएगा और ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू are हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमको center of mass इसके सेंटर में मिलेगा, यहाँ पे center of mass मिलेगा। अब देखते हैं ऑप्शन को पढ़ते हैं तो कहाँ मिलता है हमको, the horizontal surface पे, ये हॉरिजॉन्टल सरफेस है, यहाँ पे, यहाँ पे, तो ये तो हो नहीं सकता। Centre of one of the bowl, किसी एक बाउल के सेंटर पे, ये भी नहीं हो सकता है क्योंकि देखो बीच में मिल रहा है। Line joining of the centre of the any two ball, क्या किसी भी टू बॉल के लाइन ज्वाइनिंग में मिलेगा? जैसे कि मान लो यहाँ मिल रहा है या फिर यहाँ या फिर यहाँ, तो ये भी नहीं है। मतलब ये हो गया point of inter, option number D हमको सबसे सही लग रहा है और यही होगा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छः की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर छः में the system consist of mass M, एक सेकेंड, इसका पूरा क्वेश्चन कहाँ चला गया, हाँ यहाँ बोल रहा है कि एक मास है जिसमें एम है और एक एम है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा इससे, ये बहुत ज़्यादा है, एम के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, तो center of mass किसके ज़्यादा मास के बगल में होता है, तो near the M, option number B, near the M, क्योंकि एक सेकेंड, हाँ किसके समीप हो जाएगा, नियर the M हो जाएगा, यानी कि जो मास ज़्यादा होता है उसके समीप हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमको करेक्ट लग रहा है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सात की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात को देखो, अच्छा सा क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्या है, एक बार हम क्वेश्चन को इधर शिफ्ट करते हैं फिर बात करते हैं। अच्छा छोड़ो ये सब छोड़ो, यहाँ पे हमको एक बात बताओ, इस क्वेश्चन का कोऑर्डिनेट कितना होगा अगर हम इसको इसको ही ओरिजिन मान ले तो, तो इसको ही ओरिजिन मान ले तो इसका coefficient sir zero comma zero हो जाएगा। इसका जो है वो कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, यहाँ तक का distance one point two comma zero हो जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा, तो सर इसका जो है वो हो जाएगा कितना, यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है वन, तो one zero comma zero comma one, ठीक है। अब अब इस क्वेश्चन को हम आ, बनाते हैं आराम से कि इसका कितना होगा, center of mass का कोऑर्डिनेट क्या होगा, ठीक है। तो एक बार निकालने की कोशिश हम आराम से करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो एक बार आराम से, ठीक है, ये इधर आ जाओ। तो अब हम क्या करते हैं sir, R centre of mass निकालते हैं। तो आर center of mass का बस वही formula, M one R one plus M two R two plus M three R three upon M one plus M two plus M three, M one plus M two plus M three, है ना। एक बार आप देखो ये एम वन कहाँ है, वन पॉइंट सिक्स के जी, और उसका पोजीशन कितना है जीरो, तो ये पहला वाला हो जाएगा जीरो। दूसरे वाले के पास चलते हैं, ये वाला एम टू के पास, तो एम टू कितना है सर, टू के जी है, और यहाँ पे एक्स में डिस्टेंस वन पॉइंट फाइव है, तो एक्स में डिस्टेंस है one point two, sorry one point two है, तो वन पॉइंट टू और ये हो जाएगा आई कैप क्योंकि एक्स में है इसलिए, ठीक है। और एम थ्री के पास पहुँचते तो मास कितना है टू पॉइंट फोर के जी, लेकिन वाई में डिस्टेंस कितना है वन, वन, तो ये हो जाएगा जे कैप। अब बट्टा पूरे मास को जोड़ देते हैं नीचे, तो कितना हो जाएगा one point six K G plus two K G plus कितना टू पॉइंट फोर की, टू पॉइंट फोर के जी, तो ये हो जाएगा। तो इसको आप मल्टीप्लाई करो तो ये टू पॉइंट फोर I cap plus two point four J cap upon इसको जोड़ो तो कितना आ रहा है, आज ये हो जाएगा एक दो तीन दो पाँच और एक छः, सिक्स हो जाएगा। तो छः चौका चौबीस, छः चौका चौबीस यानी कि zero point four comma zero point four आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, कहीं दिख रहा है क्या जीरो पॉइंट, हाँ ऑप्शन नंबर सी में ये करेक्ट हो गया, है ना। सीधे पोजीशन के रेस्पेक्ट में ले लिए, इसलिए आई जे को कंपैरिजन कर दिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सात भी हो गया। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ मूव करते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर आठ, ये तो क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। इसका बस मास क्या करना है, जैसे कि इसका मास दिया नहीं है ना, तो आज हम दोबारा भी डाउट में भी बता रहे थे कि, कि इसका मास अगर हम एम मानेंगे तो इसके मास को कितना मानना पड़ेगा, टू एम, क्योंकि यूनिफॉर्म है। कैसा है, यूनिफॉर्म। क्वेश्चन में बोला है यूनिफॉर्म, इसलिए देखो यहाँ पे यूनिफॉर्म लिखा है ना, है ना, इसके वजह से ऐसा कर रहे हैं। तो ये भी वही करेंगे। अच्छा एक काम करते हैं, इसके सेंटर कहाँ होगा सर, यहाँ पे, ठीक, यहाँ पे होगा और यहाँ पे होगा, और इसका सेंटर कहाँ होगा बोलो, यहाँ पे होगा। तो इसका सेंटर कितना हो, एल बाई टू, और इसका कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा। और हाँ ठीक है, अब इसका कोऑर्डिनेट लिखते हैं, कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो इसका कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा sir, L by two comma zero, जबकि इसका कोऑर्डिनेट का अगर बात करें तो जीरो कॉमा एल कितना हो जाएगा बोलो, जीरो कॉमा एल हो जाएगा। देखना एक बार आराम से, है ना। तो यहाँ हो जाएगा जीरो कॉमा एल, क्यों एल, क्योंकि ये टोटल टू एल है ना, तो बेस सेंटर पे गए तो एल, तो पहले होगा जीरो बाद में होगा एल, तो जीरो कॉमा एल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा जीरो, क्योंकि एक्स में डिस्टेंस जीरो होगा और वाई में डिस्टेंस कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। चलो अब क्या निकालना है हमको, center of mass का पोजीशन निकालना है, तो निकाल देते हैं ऐसे। इस क्वेश्चन को हम क्लास में डिस्कस किए हुए हैं दो बार भी, फिर कोई बात नहीं कर लेते। तो यहाँ R C M is equals to R one, M one R one, ऐसा करते हैं, M one R one plus M two R two upon M one plus M two, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं, तो एम वन की जगह पर मास लिखेंगे एम और आर वन की जगह पर लिखेंगे zero comma L by two है ना, तो पहले लिख देते हैं, सॉरी एक्स में डिस्टेंस एल बाई टू और इसमें है जीरो, तो ये हो गया आई कैप, ये हो जाएगा जे कैप, गुना कर देंगे अभी, प्लस एम टू की जगह पर एम, ठीक, और इधर हो जाएगा जीरो I cap plus comma लगा लेते रखो, ये कितना हो जाएगा एल, एल जे कैप, हाँ ये हो जाएगा। और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा एम वन एम वन यानी कि टू एम, क्योंकि टू एम नहीं थ्री एम हो जाएगा, सॉरी। एक का मास कितना है, कहीं गलती हो गया क्या, एम वन, हाँ यहाँ पे मास हो जाएगा टू ना, टू, ठीक। और यहाँ हो जाएगा थ्री एम, एम को कॉमन ले लेते हैं तो एम बाहर जा कर के कट जाएगा, यहाँ बच जाएगा क्या एम से एम कट जाएगा, ऊपर बच जाएगा एल बाई टू, तो L by L by two और ये नीचे तीन है, एम से एम तो कट गया, कॉमन लेकर के काट देंगे ये सब कट जाएगा। और यहाँ पे बच जाएगा कितना L by six, L by six आ जाएगा, कॉमा कितना हो जाएगा भाई, आ, ये हो जाएगा कितना है एल टू एल यानी कि टू एल बाई थ्री हो जाएगा, टू एल बाई थ्री। तो ऐसा कहीं ऑप्शन तो नहीं है, लेकिन यही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ मूव करते हैं और क्वेश्चन नंबर नौ को एक बार देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नौ को आप देखिए, इसका फिगर दिया हुआ है, है ना, फिगर दिया हुआ है कि एक ऐसे करके दिया, हम फिर से बना देते हैं, जैसे आपके पास क्वेश्चन तो अवेलेबल है ही, देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए एक बार, अरे ऐसे करके फिगर दे रखा है ना, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये जीरो कॉमा जीरो दे रखा है, ये है zero comma A comma zero ना, हाँ ए कॉमा जीरो, अरे रे रे रे, हाँ ए कॉमा जीरो है, और इसका कितना है, इसका तो इसका हो जाएगा A by two comma A under root three by two, ठीक है। तो बस वही एक ही बार में लगा देते हैं, वही आर वाला concept, R C M is equals to M one R one plus M two R two plus M three R three upon M one plus M two plus M three. यहाँ पर अगर बात करें तो ये हो जाएगा जीरो, यहाँ पे बात करें तो एम ए हो जाएगा, है ना, एम ए और I cap, M A I cap, और यहाँ पे क्या हो जाएगा M A by two I cap और M A under root three by two J cap. तो एम को कॉमन लेंगे क्योंकि सारा क्वेश्चन में बोला थ्री बॉडी इक्वल मासेस, तो मास एम है तो एम को कॉमन लेंगे तो सब एम से एम खत्म हो जाएगा।
थ्री एम है ना ये, तो एम से एम ख़त्म हो जाए, एम से एम ख़त्म हो जाएगा पूरा, सब एम ख़त्म। यहाँ पे ये तो पूरा जीरो हो जाएगा, ये वाला जो बचेगा वो कितना बचेगा सीधा हमारे पास ए है ना, ए और नीचे में है थ्री, तो ए बाई थ्री कॉमा है ना, ये कौन सा है था, ये आई कैप है, आई कैप, ठीक है, तो हाँ ये हो जाएगा। और इसका कितना होगा सर, तो एम से एम तो पहले कट चुका है, A under root three by two और सिक्स, तो यानी कि हो जाएगा A under root three by six. ये एक बार आप पूरा करके देखिएगा, आ जाएगा आंसर, रूल यही है, ठीक है, ये बन जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दस में क्या है, ये भी क्वेश्चन क्लास में कराया गया है, है ना। तो यहाँ पे आ जाओ, हम बोलते हैं एक्स सी एम या फिर X C M is equals to M one X one plus M two X two, ठीक, और M one plus M two, M one plus M two. अब देखो तो M one plus M two का अगर बात करें तो जहाँ ओरिजिन है वहाँ पे हम मान लेते हैं कितना, वहाँ पे मान लीजिए इसका एम यहाँ पे रखा हुआ मास है ना, ऐसे लेंथ दूरी एम है। Calculate the center of mass of system consist of two particle of mass M one and M two. अच्छा mass M one M two दिया हुआ है और डिस्टेंस इतना है, तो एम वन वाला जो मास है वो एक्स डिस्टेंस ओरिजिन पे मान लिए तो जीरो कॉमा जीरो, यानी कि ये हो जाएगा जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो, एक्स वाला डिस्टेंस जीरो ना, तो जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो प्लस यहाँ पे एम के जगह पर कितना रखेंगे, एम टू और एल के जगह पर एक्स के जगह पर L two upon M one plus M two, M one plus M two. तो हमारे पास आंसर कितना आ गया सर, तो M two L two upon M one plus M two, तो ये हो जाएगा एक्स, ठीक है। तो ये हो गया हमारा center of mass इसका। तो ये क्वेश्चन नंबर दस था, पूरा कंप्लीट हुआ, ठीक है। और फिर अगला DPP देते हैं।